यह देखो आप दो पेस मुश्ली है और राइस भी है बेस्ट क्वालिटी का है आप खाईए गार बढ़े हैं आप आ सकते हैं यहां पाईए आकर के खाईए हलो दोस्तों स्वागत हमारे एक नए वीडियो के साथ तो हम है आनंद राफ देखरें यह भी ब्लॉक सानर तो यहां पर अच्छा मसली भाद खिलाया जाता तो यह वीडियो हमारे चैनल पर अलग होने वाला है क्योंकि मटन शिकन का वीडियो तो बहुत सार चैनल पर है लेकिन मसली का वीडियो आपको फर्स टाइम देखने के लिए मिल रहा है मेकिंग से लेकिए हर एक चीज आपको वीडियो में कबर होगा तो चलिए फोटल और यह हमारे जस्ट अपोजिट में अगर बात करो यहां पर सिटिंग अरेंजमेंट की तो यह देख सकते हो यहां पर यहां पर कुर्सी लगा हुआ और यहां पर आप असानी से बैट के जो आप खा सकते हैं तो अगर मसली की बा इस यहां पर निखल के आए हुगा अगर रोगए तो यह देख सकते हुआ हमारा जो है अल्डी पावडर मिर्चा रहेगा घंकी रहेगा धनिया रहेगा लासून रहता है तो हमारा इसमें जा रहा है तो यहां आप देखते हो इसमें नमप एट किया जा रहे है मटन चिकन तो बहुत वीडियो है अब्थ मचली का वीडियो फर्स्टाम होने वाला है तो यह इसका नब बहुत जाद आप क्या Ray चाहिए और बागी का की का जो मैखिए म में देखने को मिलेगा तो वीडियो में करे हुआ बाहरा गया इंधिया मधीय पिस्टी आवा inveji है जो सफ़ीय कि अच्छी तरीके से यहां पर स्काई हो रहा है और यह देख सकते हो बड़े से चुले से और बड़े से कडाही में यहां अच्छी तरीके से तो यह देख सकते हो कि अच्छी तरीके से इक अच्छी तरीके से एक प्लट रहें और बलटने के बाद आप देख सकते हो गाया तो गाइड यह देख सकते हो चाहां पर निख़ता है इसमें फाद क्वालिुटी का यहां पर चावल कायूद की थिया हुआ है तो भिया कौंधा चाहल है हिए अच्छी बोग ने चाहल रखा हो यहां पर यह देख जाहता है 5 crust descended अब बड़ा सकड़ाहे में यहां पर तील गरम हो चुका है अब मेसी पढ़ रहा है और लाल मीर्ट फोरन के जिए कि अब बड़े से कड़ाहे मचली के मसाले को तयार किया जाएगा इसको कम से कम आदे गंटे से कि अब आधा घंटे के बाद भाद भून के एकडम सुखा दिया और मसाला आप देख सकते हुआ मसाले का जो कलर आना क्या ही खुब और इसमेल जो है अभी सही आना स्टार्ट हो गया है तो भी आभी और कितने दिर तक यह भुनाएगा और 15-20 मिनिट अभी और भुनाएगा लगा यह हमारा आदे गंटा तक तो भुना चुका है और उसके बाद गाई पंदर से 20 मिनिट और अभी यह भुने माले उसके बाद मारा जो मसाला है और लगब प्यार हो जाएगा अला जो हमारा पूरा रेडि हो चुका है तो यहां पर जेक्सरब तो इसमें आप अपाट हो रहा है टमाटर का पेस्ट अ कुछ पर जाएगा तो आप अपते हैं कि अपके पर अपना नाम बताएंगे तुमारा है तो भेजी होटल कितने दुने साब खोले हुए हैं लगभग एक महीना तो भेज यहां पे जो है क्या क्या आप आइटम रखते हैं जिकन भी रहेगा अंड़ भी रहेगा धीरे भी सारा ऑप्शन रहेगा वेज का भी ऑप्शन रहेगा बट अभी आप मचली चावल बेच रहे हैं तो यह प्राइस होने इसका असी रूपया प्लेट है दोपीस मचली और चावल रहा था एकदम फ्रेश जिंदा मचली रखता है अग्डम खुलने का आईडिया आपको कहां साय इससे पहले हम घेश्टी हेल्ब्लेक्स में काम करते थे लेकिन दूसरे केंडर काम करना हमको पसंद नहीं था इसलिए हम खुद का विजनेस के रूप में अभी आपने एक होटल खुला हुआ है और यहां पर भी मचली चावल आप देश्ट लोकेशन यहां का बता देश्ट लोकेशन है इसका स्टेडियम के में गेट से जो विधान सा वारोड याता है उदर है थोड़ा दूर आगे बढ़िय अगरा पाने मसाले को मारा जाए ग्रेवी एकड़म जो रेडी हो चुका है इस और यह आगया देख सकते हो हमारा एकड़म अच्छी तरह से फ्राइब किया हुआ है जा रहा है तो गई यह देखो हमारा जो मसली है ना लगबग लगबग 2-4 मिनिट और इसके बाद फाइल अगया तो बीना टाइम isst kia हो है इसको करते हैं टेश्ट और बताते हैं इसका टेस्ट आपको भाईया बैठे हुए हैं और हमें देखने के बाद लग रहा है तो चलिए भाईया से पूछते हैं इनका यहां का जो टेस्ट इनको कैसा लग रहा है मचलिक अगर कोई आना चाहता है यहां पे खाना चाहते हैं तो उनलोग के लिए क्या बोल तो अभी कितने दिनों साप यहां पर आ रहे हो तो फर्स टाइम आए तो यहां को ठेस्ट इजम सही लगा तो दुसरा बार आप यहां आना चाहिएगा तो आपको यहां पर बिल्कुल चीफ प्लेट में मिले हैं पापड़ एक छोटा सा प्याज का टुकड़ा और चाओल और इस साइट पर देख सकते हमारा मचली कड़ी तो यहां पर देख सकते हुआ इस रोगन और रोगन की बात किया जाया तो क्या ही खुग रोगन इहां पर निकला हुआ है अगर पीस की बात की तो यह देख सबते हूं पीस बड़े साइज की पीस यहां पे आपको दी जा रही है तो क्या करते है पड़ाफट इसको करते हैं कि आप ग्रेवी जो हैना ग्रिदम सही निकल जाया हुआ है ग्रिदम सही तरीके से ग्रेवी को तयार होने के लिए जो मसाला लगता है उसको कम से कम 45 मिनट तक अच्छे से बुना गया उसके बाद दो इसका कलर देखी सकते कितना खुब आया हुआ था ओल अगर टेस्ट की बात की जाया तो काफी सही था और काफी हमें अच्छा लगा मसाला अधरक लसुन जो पेस्ट डाला हुआ था उसका फ्लेवर एकदम सही आ रहा निखर क्या रहा है तो टीज वेनर टेस्ट एक नमर गाईज है बहुत पोड़ा सा अस्पाइक यहां पे मिलने वाला है पोड़ा मेडियम अस्पाइसी है काफी है सही है चिकर मतन अगर खाते होना गाईज तो उस और अगर यह जख सकते हो पीश यहां पे और अगर पीश की बात की जाया तो बड़े साइज का है और तला हुआ था एकदम सही और करते इसको टेस्ट अगर जो ना ग्रेवी और मतली का जब इसकी बात करूं और जगा के और जगा की कंपेर में ना मैं बता रहा हुए आपको अस्विर्पा में दो पीश मस्ली मिलने वाला और एक प्लेट चावल मिलने वाला है योकि पीश भी काफी बड़े साइज का होता है और चावल भी बहुत उत्तम किस्म का यूज किया हुआ है तो अगर कभी आप आते हैं धुरुआ राची में आप इस स्टेडियम के सामने आपको यहां पर विबेक होटल दिखेगा यहां पर आप आके और खा सकते हैं मचली चाल काफी बड़िया हमें स्वाद लगा एक ब मिलता है कई और कुछ ने आलके कल तब तक लिए बाइबाय और टे कियर